बख्रा ने खाया खर्रा जिन्हां आपको यहाँ खबर जरा सुनने भी विजी तरह लगेंगी लेकिन यहाँ घटना घट चुकी है बड़े ही मजे से बख्रे ने खाया है खर्रा एक तरफ वेक्ती अपना टाइम पास समझ कर खर्रा खाते ही है लेकिन आज बख्रे ने भी खर्रे का स्वात चकी लिया यहाँ खबर मोगाओ की दर्शाई जा रही है जहां एक वेक्ती का बख्रा जो की है पाल्तू उसके साथ मस्ती करते वक्त बख्रा भी खर्रा खाने के दोरा शामिल हो गया वेक्ती के शरीर पर मस्त पाउं रखकर खर्रे का स्वात दीव चकी लिया है जहां दूसरी और पर्प में बीना किसी कपड़े के शामिल होंगे लोग जहां बावी सव होंगा एंडरी का तिकट आज कल के दिनों में पर्प का कल्चर लगातार बढ़ता जा रहा है इसी बीच ऑस्टिडिया का सिड्नी शहर एक बार फिर चर्चा में है इस बार वज़ा एक पर्प में आयजित होने वाला इवेंट है बताय जा रहा है कि इस इवेंट की खासियत यह है कि यहां लोग बिना कपड़े पेनने आएंगे खाएंगे और पिएंगे साथी खोब म बस्ति भी करेंगे इस बार में संडे शेश का नाम इवेंट आयजित किया जा रहा है दूसरी और थपड की शुटिंग पूरी हो चुकी है तापसी ने लिखा भाव पोस्ट लिखा है कि सोंवा को इंस्टाग्राम पर एक भाव कर देने वाला पोस्ट साजा किया है जिसमे उन्होंने थपड में काम करने के दोरान अपने अनुभवों का साजा किया है अभिनेत्री ने लिखा है कि आखिरकार थपड की शुटिंग पूरी हो चुकी है 31 दिन तुफान से भी अधिक तेजी से गुजर गए लेकिन गराव प्रभाव छोड़ गए जहां ज्यादातर म मैं अपने नक्षत्र का शुक्रिया अदा करती हूं कि मुझे अनुभव करने का मौका मिला है वहीं दूसरे पल में ये मुझे बहुत अधिक अभिश्याब लगता है यह हर पल मेरे यादों में रहेंगे अभिनेत्री ने सिन्ना का शुक्रिया अदा किया है कि वे कई सारी और साधारत मैला को एक साथ लेकर आए फिलाल वक्त हो चुका आए ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देखिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरे आप हुमारे चैनल को आप पर भी देख सकते हैं प्लेस्टोर में जाकर एमिन सिंदी लिखिए और आप यूटीब पर सब्सक्राइब करना ना भूले तब तो किरी बने रही है MNS News के साथ धन्यबाद